पांच राज्यों की वोटिंग के बाद एग्जिट पोल की मानो बाढ़ आ चुकी है। अलग अलग चैनल्स और एजेंसियों ने एग्जिट पोल के आंकड़े जारी कर दिए हैं। ये पोल्स बता रहे हैं कि पांच में तीन राज्य Uttar Pradesh, Manipur और Uttarakhand में बीजेपी सरकार बनाने के करीब पहुंच रही है। Punjab में आम आदमी पार्टी को ये पोल्स बहुमत के आंकड़े पर दिखा रहे हैं। पर जरा ठहरिए, क्या हम इन पोल्स को पूरी तरह से सच मान लें? जब भी एग्जिट पोल्स आते हैं तो उनके सटीक होने पर सवाल उठते हैं। इन सवालों का जवाब देने हम पिछले कुछ समय में किए गए एग्जिट पोल के वो आंकड़े आपके सामने रखते हैं जब एग्जिट पोल का दूर दूर तक सच्चाई से कोई वास्ता नहीं नजर आता। अगर हाल का ही कोई एग्जाम्पल देखें तो पिछले साल का पश्चिम बंगाल चुनाव जो है वो हमारे सामने है। कोरोना महामारी के दौरान हुए वेस्ट बंगाल इलेक्शन में ज्यादातर एग्जिट पोल ने बीजेपी को 130 से 170 सीट के जो है वो बीच तक दिखाया कि उनको दावा किया गया कि इन्हें इतनी सीटें आ रही हैं, लेकिन जब नतीजे आए तो बीजेपी महज 77 सीटों पर सिमट गई और ममता बनर्जी की टीएमसी ने प्रचंड बहुमत से सरकार बनाई थी। इससे पहले के समय पर अगर गौर करें तो एग्जिट पोल्स की नाकामी का सबसे चर्चित वाकया 2004 का लोकसभा चुनाव में दिखता है। उस वक्त ज्यादातर एग्जिट पोल्स में अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में एनडीए सरकार फिर में सत्ता जो है वो आ रही थी, इसकी भविष्यवाणी की गई थी, लेकिन नतीजे बिल्कुल उलट आए। एनडीए को एक सौ उनासी सीटों पर ही जो है वो सिमटना पड़ा और कांग्रेस की अगुवाई वाले यूपीए ने 222 सीटें लाकर सरकार बनाई थी। डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने थे। 2004 के बाद अगले चुनाव यानी जो अगला लोकसभा चुनाव था 2009 का, उसमें भी एग्जिट पोल, एग्जिट पोल्स जो है वो फेल साबित हुए। ज्यादातर एग्जिट पोल्स में यह तो कहा गया था कि यूपीए को बढ़त मिलेगी, लेकिन किसी ने भी कांग्रेस की ज्यादा सीटें ना बताकर उसके सहयोगियों की सीटें ज्यादा बताई थी। उस बार कांग्रेस अकेले ही 200 के पार पहुंचकर 206 सीटें लाई और यूपीए की सरकार दोबारा बनी। चलिए अब आपको ले चलते हैं बिहार। 2015 के बिहार विधानसभा चुनाव के दौरान भी एग्जिट पोल्स पूरी तरह गलत साबित हुए। पोल्स में बीजेपी गठबंधन को लालू नीतीश के जेडीयू आरजेडी गठबंधन पर बढ़त बताई गई थी, लेकिन नतीजे जब आए तो बीजेपी गठबंधन सिर्फ अंठावन सीटों पर सिमट गया, जबकि लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार ने 178 सीटें जीतकर परचम लहराया। 2018 के छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के एग्जिट पोल्स में भी ऐसा ही हुआ था। तब एग्जिट पोल्स में बीजेपी और कांग्रेस के बीच कड़ी टक्कर की बात कही गई थी। हालांकि कांग्रेस ने उन जो है वो उनहत्तर सीटें कांग्रेस जीती थी, जबकि भाजपा सिर्फ 14 सीटों पर ही सिमट गई थी। बिहार विधानसभा के साल 2020 में हुए चुनावों में भी ऐसा ही हुआ। तब ज्यादातर चैनल्स और एजेंसियों ने लालू यादव के राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस गठबंधन की जीत पर जो है वो दावा किया था, पर रिजल्ट आने पर बीजेपी और जेडीयू गठबंधन ने तीसरी बार सरकार बनाई।
2013 के दिल्ली विधानसभा चुनाव में भी एग्जिट पोल्स में बीजेपी की सरकार बनने की बात कही गई थी और आम आदमी पार्टी को कम सीटें बताई थी, पर फाइनल रिजल्ट में यहां बीजेपी 32 सीटें पाकर बहुमत से तीन सीटें पीछे रह गई और केजरीवाल की नई नवेली पार्टी ने 28 सीटें पाकर शानदार प्रदर्शन किया था। तो ये रहे रिजल्ट पोल्स के फेल होने के पुराने मामले। इसके साथ ही एक इंटरेस्टिंग आंकड़ा बताते हैं। जब हमने इस वीडियो के लिए पिछले 18 सालों के चुनावों के एग्जिट पोल्स पर रिसर्च की तो पता चला कि कभी भी एग्जिट पोल्स नतीजों की बिल्कुल एक्यूरेट तस्वीर नहीं बता पाते। हालांकि कुछ एक बार जो है वो पोल्स लगभग तौर पर सही साबित हो जाते हैं, फिर भी इनके गलत होने का जो प्रतिशत है वो पचास फीसदी है। यानी अभी तक के एग्जिट पोल्स में आधे के लगभग गलत ही हुए हैं। जो बाकी का 50 प्रतिशत है वो फाइनल आंकड़ों के आसपास ही जो है वो आ पाया है। कभी भी कोई पोल चुनाव परिणाम की जस की तस स्थिति पहले से नहीं बता पाया है। तो आप बाकी खबरों के लिए जुड़ रहिए द क्विंट और Quint Hindi के साथ।